नमस्कार, मैं CA Umesh Sharma आपके सामने इस बार एक स्पेशल पीपीटी बना के लेके आया हूँ मेरे एक्सपीरियंस के ऊपर से, जो Lockdown के अंदर मैंने लर्न किया है Past, Present and Future इस नाम से। तो ये जो पीपीटी बनाया है इसमें my Lockdown, My Profession, my life के ऊपर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। जीवन में थोड़ी मुश्किलें आती है लेकिन हमें बहुत कुछ वो सिखा के जाती है और इस डिस्क्लेमर के साथ हम डिस्कस करेंगे कि इसमें कई फ्यूचर इवेंट्स के ऊपर भी हमने चर्चा की है। इसके इम्पैक्ट्स अलग-अलग हो सकते हैं हर इंसान के ऊपर और ये गाइडेंस पर्पस के लिए है, एक मोटिवेशनल प्रेजेंटेशन है कि एक सीए होने के नाते मेरे ऑफिस के ऊपर, वर्क फ्रॉम होम कल्चर के ऊपर, मेरे लाइफ के ऊपर Lockdown का क्या परिणाम हुआ है। तो चलो दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं और फटाफट देखते हैं कि क्या हमें Lockdown में से सीखना चाहिए। तो नेक्स्ट स्लाइड जो है हमारी, इसके अंदर हम देखेंगे कि जो एजेंडा है हमारा वो current scenario of economy, impact on the business, three sector responses, government, professional area response, मेरा response, future scenario, how to come out of the Lockdown, three approach theory ये जो मैंने डेवलप किया है और आखिरी में कंक्लूजन। तो वर्क फ्रॉम होम कैसे करें इसके ऊपर भी हम इसके अंदर चर्चा करने वाले हैं। तो current scenario of the economy क्या चल रहा है, ये हम सब ने पढ़ाई की है ऑलरेडी कि एक डेढ़ महीना हो गया है, 180 कंट्रीज़ के अंदर कोरोना का इम्पैक्ट आया है, जीडीपी 2% से डाउन होगा, इंडिया का भी जीडीपी 1 से 2% तक डाउन जाएगा। बहुत बड़े क्राइसिस आए हैं ये 2020 साल के अंदर, डिमांड और सप्लाई का भी डिस्ट्रक्शन है, डेली वेज अर्नर्स को बहुत बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर डाउन है, सर्विस सेक्टर जिसके अंदर सीए प्रोफेशन आता है वो भी डाउन चल रहा है। और ये सिचुएशन वर्ल्ड वॉर टू के बाद में जो सिचुएशन आई थी वैसे वर्ल्ड वाइड सिचुएशन आने वाली है इंडिया में और अपने स्टेट्स के अंदर। तो बिजनेसेस को बहुत बड़ा इम्पैक्ट हो रहा है, डिमांड एंड सप्लाई का पैटर्न बदल रहा है, कुछ नए प्रोडक्ट्स मार्केट्स में आ रहे हैं, ओल्ड प्रोडक्ट्स वैनिश हो रहे हैं, फिर मेथड ऑफ वर्किंग चेंज हो रही है, वर्क फ्रॉम होम और टेक्नोलॉजी का यूसेज बढ़ रहा है, सर्वाइवल ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट हो रहा है। हाल ही के अंदर फेसबुक और रिलायंस का पार्टनरशिप का और इतना बड़ा कदम ये Lockdown में भी उठाया गया। इसका मतलब ये है कि जो स्ट्रांग है वो आगे बढ़ता ही रहेगा। स्मॉल ट्रेडर्स के ऊपर भी बड़ा असर देखने को मिल रहा है। इनोवेशंस टेक्नोलॉजी के अंदर ऑनलाइन बहुत बढ़ रहे हैं, ऑफलाइन इसका इफ़ेक्ट भी हो रहा है और हाई डेप्थ कंपनीज को इसके अंदर प्रॉब्लम आने वाली है।
बिजनेस के अंदर कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो ऐसा पूरा बिजनेस के ऊपर परिणाम हो रहा है। अब एक आउटलुक हम शेयर कर रहे हैं जो हो सकता है कि चेंज भी हो जाए, पर देखते हैं कि अगर Lockdown शुरू रहा इकतीस मई तक तो इसके चांसेस है कि ये शुरू रहेगा। रेड जोन के अंदर ये कंटिन्यू उसके बाद में भी रह सकता है। ऑरेंज और ग्रीन जोन, हॉटस्पॉट्स, अर्बन एरियाज़, यहाँ पर कहीं पे कुछ प्रमाण में छूट मिल रही है, पर इसका पूरा असर क्या हुआ है, जो डेली वेज अर्नर्स है उनके ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है एक डेढ़ महीने के अंदर। फिर आते हैं हम कि अगर ये 30 जून तक बढ़ता है तो इसके भी चांसेस 50 परसेंट है, पर कौन से एरिया में है, रेड जोन के अंदर, हॉटस्पॉट्स के अंदर जैसे मुंबई, पूना। और ग्लोबल ट्रेंड अगर देखेंगे कि सेकेंड फेज कोरोना का फिर से आता है तो ये मेजर हिट होगा लोअर मिडल क्लास को भी। और अगर ये 30 सितंबर तक कंटिन्यू रहता है, इसके चांसेस 30 परसेंट हो भी सकते हैं, क्योंकि हेल्थ के एडिक्वेट मेजर्स नहीं है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं हो रही है, डेथ रेशो अगर बढ़ रहा है तो Lockdown ये फिर से कुछ कुछ इलाके में और कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में, स्टेट्स में कंटिन्यू भी हो सकता है, but we don't know it. अगर अगर ऐसा होता है तो ये मिडल क्लास को भी हिट करेगा। और अगर 31 दिसंबर तक ये चलता है, जो कि वर्स्ट सिनारियो है, क्योंकि मेडिसिन मिली नहीं है, Lockdown गवर्नमेंट को फोर्सफुली कंटिन्यू करना पड़ता है, तो ये हायर क्लास को भी इफेक्ट करने वाला है। तो अब ये पूरे सिनारियो के अंदर एज अ CA मेरे प्रैक्टिस के ऊपर, मेरे ऑफिस के ऊपर, मेरे लाइफ के ऊपर कैसे मेरे ऊपर परिणाम होने वाला है, ये भी मैं इसके अंदर डिस्कस करने वाला हूँ। अब देखते हैं कि इन लॉकडाउन्स के अंदर गवर्नमेंट ने क्या-क्या रिस्पांस दिया है, मेरे प्रोफेशनल एरियाज़ के अंदर क्या-क्या रिस्पांस आया है और मेरा खुद का क्या रिस्पांस रहा है इस Lockdown के अंदर। तो गवर्नमेंट अपना अपना काम कर रही है, स्टेट गवर्नमेंट कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है, लोकल बॉडीज़ भी कर रही है, सर्कुलर्स इशू कर रहे हैं, अपडेट दे रहे हैं कि Lockdown में क्या करे क्या नहीं करे। इनकम टैक्स के ड्यू डेट्स के रिलैक्सेशन दे दिए हैं, जीएसटी के रिलैक्सेशन दे दिए हैं, कॉरपोरेट और इंसॉल्वेंसी एक्ट में भी रिलैक्सेशन दिया है, आरबीआई ने भी लोन्स का मॉनिटोरियम पीरियड तीन महीने से बढ़ा दिया है, इंटरेस्ट के अंदर रेपो रेट्स के अंदर चेंजेस किए हैं, तो बैंकिंग सेक्टर को भी सहारा दिया है, रेरा के अंदर भी इन्होंने छूट दी है। फिर कई ऐसे बिजनेसेस है जो अभी भी शुरू है, जैसे हॉस्पिटल्स है, किराना शॉप्स है, बैंक्स है, प्रिंट्स मीडिया है, कुछ इसेंशियल डिलीवरीज भी चालू है, पेट्रोल पंप चालू है, कुछ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो इसेंशियल कमोडिटीज़ बनाता है उसको भी Lockdown में चालू रखा है।
फिर fire and law emergency services है, स्टॉक मार्केट शुरू है, कोल्ड स्टोरेज को भी चालू रखा है एग्रीकल्चर सेक्टर सपोर्ट के लिए। फिर प्राइवेट सिक्योरिटी वेयर हाउसिंग, क्योंकि बंद रहने से ये वॉचमैन के सर्विसेज भी बढ़ रही है। IT enable services जहाँ पे इसेंशियल है, सॉफ्टवेयर कंपनीज को भी चालू करने दिया है। पावर जनरेशन है, कंटिन्यूस प्रोडक्शन प्लांट्स है, उनको भी दिया है। अब धीरे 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 ऑरेंज ग्रीन जोन इसके अंदर परमिशंस लेके धीरे धीरे Lockdown को खोलते हुए Lockdown के अंदर वो परमिशंस भी दे रहे हैं। तो थोड़ा थोड़ा कहीं पे खुल रहा है, थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं पे बंद हो रहा है। तो गवर्नमेंट अपने तरफ से पूरा इसके अंदर रिस्पॉन्स दे रही है। अब अगर आगे हम देखते हैं कि मेरे प्रोफेशनल एरिया के अंदर एज अ CA क्या इसका प्रभाव हुआ है या हो सकता है, तो अगर ये निकालना है कि मेरा रिस्पॉन्स क्या रहा, हमारा रिस्पॉन्स क्या रहा, तो हमको ये स्टडी करने के लिए जो प्रोफेशनल एरिया है उसको थोड़ा सा डिफाइन करना पड़ेगा और वो एक कॉमन कंसेंसस बनाने पड़ेंगे हमको कि बेस्ड ऑन कि ये CA जो है ये प्रैक्टिसिंग CA है या जॉब में CA है, क्योंकि प्रैक्टिसिंग वाला है तो उसके ऊपर Lockdown का इफेक्ट अलग है, जॉब के अंदर है तो वो किस सेक्टर के अंदर जॉब कर रहा है, बैंकिंग में, इंश्योरेंस में, मल्टीनेशनल है, तो वो उस सेक्टर का उसके ऊपर प्रभाव होगा। और एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप अगर अच्छी है तो सीएस के ऊपर जॉब के अंदर ज़्यादा इफेक्ट फाइनेंशियली नहीं होगा, पर वर्क फ्रॉम होम कल्चर में तो होना ही होना है। फिर अगर आगे देखते हैं एज वाइज, तो यंग सी एज है जो नए नए प्रैक्टिस में आए, कुछ मिडिल एज भी हो गए, कुछ ओल्ड एज CA भी हो गए, तो एज वाइज थिंकिंग भी चेंज होती है, तो उनका भी थिंकिंग प्रोसेस के हिसाब से Lockdown का एनालिसिस अलग रहेगा। फिर प्रैक्टिस का एरिया और पीरियड देखते हैं तो जिन्होंने जिन्होंने अभी शुरू की है, पाँच साल ही प्रैक्टिस किए हुए, वो रेड जोन में हो सकते हैं, क्योंकि अभी अभी प्रैक्टिस शुरू की है, साल दो साल हुआ है और अचानक ये सब आ गया है। कैसे तो भी वो डेवलप करना चाह रहे थे, पर ये एक नया फेज़ उनके लाइफ में आ गया है। फिर जो पंद्रह साल तक प्रैक्टिस है वो थोड़े ऑरेंज जोन में है, इन्होंने कुछ ना कुछ तो भी अपना फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बना ली होगी, अल्टरनेट सोर्स ऑफ इनकम भी रखा होगा। और जो ओल्ड एज में है वो ग्रीन जोन में है, यानी इसके ऊपर Lockdown का प्रभाव भले ही कम हो सकता है, क्योंकि एज के हिसाब से अब उनके पास फाइनेंशियल थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी होगी, पर यस उनके ऊपर हेल्थ की भी रिस्क Lockdown की वजह से ज़्यादा रह सकती है। अब आगे चलते हैं कि मैं प्रैक्टिस में हूँ तो मैं कौन-कौन सी सर्विसेज दे रहा हूँ, टैक्स की सर्विसेज है क्या, ऑडिटिंग की सर्विसेज है क्या, उसके ऊपर भी मेरा प्रभाव चेंज हो सकता है। फिर बाद में मेरा पार्टनरशिप फर्म है या प्रोप्राइटरी है, स्मॉल है, मीडियम स्केल है कि लार्ज मल्टीनेशनल में हूँ, बिग फोर के अंदर हूँ, तो भी मेरा ये Lockdown का प्रभाव चेंज होगा, क्योंकि प्रोप्राइटर को सब खुद ही करना है। स्मॉल फर्म है, दो तीन की है, उसके अंदर अगर फैमिली के मेंबर्स है तो वो उसको कोप अप ठीक से कर सकते हैं। मीडियम स्केल है तो वो अपने अपने ज़िम्मेदारी बांट के ये फर्म अलग बढ़ सकती है। लार्ज स्केल है तो लार्ज स्केल के अपने ही खुद के प्रॉब्लम्स है, उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, माइंडसेट है, मैन पावर का ट्रेनिंग भी है, तो वो Lockdown में से भी बाहर जल्दी से आ सकते हैं या आ भी गए होंगे, उन्होंने अपना काम भी शुरू कर दिया होगा। फिर लोकेशन भी देखना ज़रूरी है हमको ऑफिसेस पे, क्योंकि कुछ स्टेट्स के अंदर Lockdown खुलेगा, कहीं पे नहीं खुलेगा, तो कौन से जोन में मेरे ऑफिसेस है, मल्टी स्टेट के अंदर है क्या, चार स्टेट में, दो स्टेट में है क्या, तो भी मुझे Lockdown का इफेक्ट चेक करना है। फिर मैं अर्बन एरिया में हूँ या रूरल एरिया में हूँ, वहाँ पर भी इसका परिणाम होने जाने वाला है, क्योंकि एरिया बेस्ड Lockdown खुलेंगे। फिर बाद में मेरे क्लाइंट्स कैसे हैं, सर्विस सेक्टर वाले हैं, मैन्युफैक्चरिंग वाले हैं, ट्रेडिंग वाले हैं, तो भी मेरा Lockdown का परिणाम अलग-अलग हो सकता है। तो इतने सारे अपने प्रोफेशन के ऊपर इम्पैक्ट होने वाले सारे एरियाज़ को देख के ही पता चलेगा कि मुझे आगे क्या करना है। तो ये रहा मेरा एक CA के प्रैक्टिसिंग एरियाज़ के ऊपर क्या चल रहा है। और अब आईसीएआई जो है ये पूरी कोशिश में लगा हुआ है सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, और आईसीएआई की विजन भी है कि हमको world leading accounting body, a regulator and developer of a trusted and independent professional with a world class competencies in accountancy, assurance, taxation, finance and business advisory services. मतलब ये हुआ है कि अब बिजनेस को भी प्रॉब्लम्स है, अगर Lockdown का प्रॉब्लम उनके सामने है तो उसमें से बाहर निकलने की भी एडवाइस हमको देनी चाहिए। तो एज अ CA हमारी इंस्टीट्यूट भी इसके अंदर लगी हुई है काम के अंदर कि कैसे हम इसमें से बाहर निकल सकते हैं। फिर roles and responsibilities of a CA, ये मुझे लगता है कि हमने खूब ध्यान से सुनना चाहिए और अमल में भी लाना चाहिए। हम लाते ही है कि हमारा रोल है ऑडिटिंग करने का, एश्योरेंस सर्विसेज देने का, कंसल्टेंसी के अंदर, और ये बिजनेस एडवाइजरी का रोल इंपॉर्टेंट हो चुका है। और सबसे मेन फ्रेंड, गाइड, फिलोसॉफर, क्योंकि क्लाइंट्स को हमारी अभी नीड है, तो Lockdown के अंदर क्लाइंट्स क्या सोच रहा है उनसे डिस्कस करें, उनको गाइड करें, उनको हेल्प करें। फिर ambassador of accountancy profession, active participation in policy framing, Lockdown के इफेक्ट्स के ऊपर भी हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कई वेबिनार ले रहे हैं, कई मीटिंग्स ले रहे हैं, उसके अंदर हम डिस्कस कर रहे हैं, रिप्रेजेंट भी कर रहे हैं गवर्नमेंट को, उसमें हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं। फिर immense opportunities for serving the nation, ये हमारे ऊपर है। और सबसे मेन जो मुझे लगता है पार्टनर इन नेशन बिल्डिंग, तो ये अगर हमारा रोल है तो नेशन को हमारी नीड है, तो हमको अब नेशन के साथ में खड़ा रहना पड़ेगा। मेरे पर्सनल लाइफ के, मेरे ऑफिस के इशू साइड में कर कर मुझे नेशन को बिल्डअप करने में हेल्प करना चाहिए। ये मेरे रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होते हैं। अब आगे चलते हैं कि मेरे पर्सनल ऑफिस के ऊपर और मेरे लाइफ के ऊपर क्या इसका इम्पैक्ट हो रहा है। My Profession, my commitment and my life in Lockdown. तो एक सीए के ऑफिस के अंदर, मेरे ऑफिस के मैनेजमेंट के अंदर अब वर्क फ्रॉम होम कल्चर मुझे लाना है, तो सबसे पहले कि मुझे नीड है क्या वर्क फ्रॉम होम की, ये हर एक को देखना चाहिए। फिर इसके हिसाब से मेरे पास में ऑफलाइन, क्लाउड, ऑनलाइन कितने सॉफ्टवेयर्स है जो मैं यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि अलग-अलग सॉफ्टवेयर्स मिल रहे हैं मार्केट में, तो रिसर्च करना पड़ेगा हमको। जोहो का है, गूगल का है, टैली क्लाउड सर्विसेज है, तो अलग-अलग सर्विसेज हम कौन सी ले सकते हैं ये एनालाइज करना पड़ेगा। हार्डवेयर मैनेजमेंट की मेरा सर्वर को मैं कैसे एक्सेस करूँ, मेरे पास में कितने लैपटॉप्स है, कितने डेस्कटॉप्स है, ये एम्प्लॉयज़ के घर पे देना पड़ेगा, आर्टिकल्स के घर पे देना पड़ेगा, उनके पास नहीं है तो ऑफिस से निकाल के देना पड़ेगा, नहीं है तो रेंट पे मिल सकता है क्या, पर अभी रेंट पे भी नहीं ले सकते। तो ये सारी चीज़ें मुझे एनालाइज करना चाहिए। फिर डेटा स्टोरेज फैसिलिटीज़, क्योंकि ये सीक्रेसी ऑफ द डेटा और डेटा का मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऑनलाइन के अंदर डेटा चुराने का भी डर रह सकता है, तो मैं उसकी डेटा सीक्रेसी कैसे रखूं। फिर आईटी स्किल का रियल टेस्ट होने वाला है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का नॉलेज हमारे फर्म में है या नहीं है, मुझे as a partner, as a proprietor है या नहीं है, तो मुझे वो सीखना पड़ेगा। फिर वीडियो मीटिंग के टेक्निक्स भी हमको चाहिए, तो कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करे, स्काइप यूज़ करे, गूगल के यूज़ करे या माइक्रोसॉफ्ट के यूज़ करे, तो ये अलग-अलग जूम का है, तो ये सीखना पड़ेगा कि कैसे हमारे स्टाफ के साथ में हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते। इंटरनेट और ब्रॉडबैंड फैसिलिटीज़ के ऊपर भी इफ़ेक्ट होगा, क्योंकि मेरे पास में मोबाइल डेटा का प्रॉब्लम है, आर्टिकल्स के पास में प्रॉब्लम है, किसी के घर पे ब्रॉडबैंड है, किसी के यहाँ नहीं है। फिर अपने क्लाइंट्स का डेटा वो हमारे साथ शेयर करेगा कि नहीं करेगा, मेरे ऑफिस का सर्वर के अंदर कितना डेटा है जिसके ऊपर मैं काम शुरू कर सकता हूँ, क्लाइंट से कितना लेना है। फिर मेरे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर ये ऑनलाइन हो सकते हैं क्या, टैली है, ईआरपी है, जोहो है। फिर टैक्स के भी सॉफ्टवेयर होंगे, विनमैन है, क्लियर टैक्स है। अगर किसी के ऑफिस में टास्क मैनेजमेंट का सॉफ्टवेयर होगा तो उनके लिए अच्छा है, क्योंकि ऑफिस के अंदर वो टास्क बना के आगे चल सकते हैं। फिर इंपॉर्टेंट है कि location of the office and travel time, तो बड़े-बड़े शहरों में तो ट्रैवल टाइम बहुत बड़ा है, छोटे-छोटे शहरों के अंदर और रूरल एरियाज़ के अंदर, ग्रीन जोन में, ऑरेंज के अंदर वो पार्ट टाइम ऑफिस भी जा सकता है, जो विलेजेस के अंदर है या सेमी मेट्रोस के अंदर है, तो वो लोगों को need from, uh, work from home का नीड कम हो सकता है। कई बड़े बड़े सिटीज़ में इसको तो करना ही पड़ेगा। छोटे छोटे मेट्रोस के अंदर छोटे छोटे ऑफिसेस के अंदर, थोड़े बहुत प्रमाण के अंदर तो भी ये प्लानिंग सबको करनी ही पड़ने वाली है। आज नहीं तो कल करना पड़ेगा। कई लोग पहले से ही शुरू कर चुके हैं। अब कई लोग बीच में जब Lockdown बढ़ा चौदह अप्रैल को तब से चालू किए, कोई लोग बीस तारीख अप्रैल से शुरू किए क्योंकि अब ये आगे तीन मई के आगे भी जा सकता है। तो ये कश्मकश के माहौल में किसी ने जल्दी शुरू किया, कोई लेट है, पर ये हर एक ने करना चाहिए अपने अपने नीड के हिसाब से। फिर man power management work from home के अंदर कि मोटिवेशन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि मुझे ये करना है, मेरे एम्प्लॉयज़ को भी इसमें सिखाना है, उनको ट्रेनिंग देनी है, आर्टिकल्स को भी बताना है। कब तक हम हॉलीडेज़ का एंजॉयमेंट करेंगे, एक्सटेंडेड होते जा रहा है Lockdown, तो हॉलीडेज़ पहले अच्छा लगा, फिर बाद में ज़्यादा ही आराम हो गया, फिर ऑफिस के भी काम होने चाहिए, तो एंजॉयमेंट कितनी है हमारा और काम के प्रति कमिटमेंट कितना है, ये हर एक को सोचना ज़रूरी हो गया है। फिर ट्रस्ट बिल्डिंग बहुत ज़रूरी है कि एम्प्लॉयज़ को भी समझाना ज़रूरी है कि भाई ऐसा ऑफिस नहीं चल सकता, आगे भी ये काम हमको ही करना है, तो आप लोगों का भी सपोर्ट है। फिर उनको भी ये लगना चाहिए कि हम भी काम कर रहे हैं, तो ये एक एम्प्लॉयर एम्प्लॉय पार्टनर्स आर्टिकल्स और एम्प्लॉयज़ के बीच में एक ट्रस्ट होनी चाहिए। फिर ओनरशिप ऑफ वर्क की आज नहीं किया तो कल मुझे करना है, कल नहीं किया तो परसों करना है, तो बाद में रात में जागना पड़ेगा, तो आज ही क्यों ना थोड़ा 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 मैं काम कर लूँ। फिर कौन सा ऑफिस हम वर्क फ्रॉम होम में कन्वर्ट कर सकते हैं, कौन सा काम, तो जैसे जीएसटी ऑडिट 18-19 इसका तो डेटा भी है, रिटर्न भी चले गए हैं, सब हमारे पास में है, तो ये पेंडिंग ऑडिट्स तो हम ख़त्म करना ही चाहिए। कुछ टीडीएस रिटर्न्स है वो भी हम इसके अंदर ले सकते हैं। फिर पार्टनर्स को किसी को ना किसी को तो भी जिम्मेदारी लेना पड़ेगा, लीड लेना पड़ेगा कि टेक्निकली ये सब मैनेज करने के लिए, एम्प्लॉयज़ का अलोकेशन के लिए, टीम वर्क डेवलप करने के लिए। फिर ऑफिस का इन्वायरमेंट अलग होता है, घर का इन्वायरमेंट अलग होता है, तो घर के कुछ इश्यूज रहेंगे हर एक के यहाँ, उतना रूम्स नहीं है, उतनी फैसिलिटी नहीं है, तो आउटपुट के अंदर फ़र्क पड़ने वाला है। फिर cost of the man power, क्योंकि आगे अगर वर्क फ्रॉम होम करेंगे तो इनको हमको सैलरी देने के लिए भी मज़ा आएगा, तो वर्क फ्रॉम होम उनको भी अच्छा लगता है कि भाई हमने भी कुछ काम किया है तो हमको रेसिप्रोकेट हो रहा है। फिर डेली सवेरे शाम मीटिंग होनी चाहिए, फॉलोअप होना चाहिए, एक्सेल शीट के अंदर टास्क मेंटेन होने चाहिए। भले ही इसके अंदर आप डिटेल में डिस्कशन मत करो, पर कौन सा काम आज करने वाले हैं और आज शाम को हुआ कि नहीं हुआ, बस इतना ही करें तो भी ठीक है। आधे पौन घंटा रोज़ अगर डिस्कशन करते हैं, एक घंटा, तो इसका इफेक्ट होगा। फिर टाइम मैनेजमेंट, कोई सवेरे करेगा, दोपहर को करेगा, शाम को करेगा, रात को करेगा, तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि Work from home culture है, Lockdown है, तो कोई कभी भी काम करे उसके रिजल्ट से हमको लेना देना इंपॉर्टेंट है। फिर आउटपुट, ये सबने ध्यान में रखना है कि 100% ऑफिस तो नहीं चल सकता, तो 40 टू 70% भी अगर इफिशियंसी मिलती है तो बहुत बड़ी बात है। तो वो हिसाब से प्लान करें, यहाँ पर भी कॉम्प्रोमाइज़ करें। और सबसे मेन आगे इशू आने वाला है कि कोई आपका स्टाफ बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देगा और कोई वाइस वर्सा भी हो जाएगा, क्योंकि वो एटमॉस्फेयर उसको जम नहीं रहा है। और किसी को ऐसा लगेगा कि कोई डिस्टर्बेंस नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, मैं घर पे बैठा हूँ, फोकस वे से काम कर रहा हूँ, तो उसका परफॉर्मेंस अच्छा भी हो सकता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे घर पे हम लेजीनेस पे रह रहे हैं या कोई डिस्टर्बेंस नहीं है तो मैं मेरे काम के अंदर मन लगा के काम कर रहा हूँ। और फिर Client management के अंदर वर्क फ्रॉम होम के अंदर क्या किया जाए, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट है कि मेरे क्लाइंट को भी नीड है क्या, क्योंकि कुछ ऐसे काम है जो मेरे ऑफिस के मेरे को खुद को करना है, तो वो तो मैं वर्क फ्रॉम होम से कर ही रहा हूँ और करना भी चाहिए। और बैकलॉग अगर कुछ है, पॉलिसी मैटर्स है, तो ऑफिसेस के सॉल्व करने चाहिए, ऑफिस को मैंने और नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने का काम करना चाहिए। पर क्लाइंट इन्वॉल्वमेंट है क्या, इसके लिए मुझे एबीसी एनालिसिस करना पड़ेगा। फिर वर्किंग इन Lockdown, अगर वो क्लाइंट है तो उसका बिजनेस चालू है तो मुझे सर्विसेज, उसको सर्विसेज देनी तो वर्क फ्रॉम होम से देना पड़ेगा। फिर follow up and response time में फ़र्क पड़ सकता है कि आपने आज डेटा मांगा वो चार दिन बाद देगा, आपने आज उसको ऑडिट की क्वेरीज दी वो पाँच दिन बाद दे सकता है, तो थोड़ा सा यहाँ पर भी अपने को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। फिर क्लाइंट के स्टाफ का भी एटीट्यूड हो सकता है कि वो घर पर बैठा है वो भी क्यों सपोर्ट करेगा, तो ये थोड़ा सा उनको भी अपने को मोटिवेट करना पड़ेगा। फिर कौन सा काम हमें करना है, कौन सा काम क्लाइंट को करना है, कौन सा वर्क फ्रॉम होम में होने वाला है, कौन सा एक्चुअल में मिलके होने वाला है, ये भी सबको प्लानिंग करना ज़रूरी है। कम्युनिकेशन स्किल डेवलप करनी पड़ेगी, क्लाइंट को भी वर्चुअल मीटिंग्स के अंदर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में इन्वॉल्व करना पड़ेगा हमको। ट्रस्ट बिल्डिंग एक्सरसाइज क्लाइंट के साथ बढ़ना चाहिए, तो ही वो क्लाइंट्स हमारे को वर्क फ्रॉम होम में हेल्प करेंगे। क्लाइंट्स के इंफ्रास्ट्रक्चर भी कि हमको सोचना पड़ेगा कि उसके पास ये सारी चीज़ें है या नहीं है। फिर सबसे मेन कि क्लाइंट के सोच से आगे अपनी सोच रहने चाहिए कि उसे क्या चाहिए और उसे क्या आगे फ्यूचर में सर्विसेज देनी है। तो जैसे आगे फाइनेंस क्लाइंट को लगने वाला है, हर एक को Lockdown के बाद पैसे लगेगा, तो फाइनेंस के सर्विसेज हम दे सकते हैं क्या, ये भी हमने सोचना है। तो हर एक के क्लाइंट के हिसाब से भी वर्क फ्रॉम होम का कल्चर चेंज हो सकता है। अगर कंपनीज है तो वो सपोर्ट करेगी, छोटे मोटे फर्म्स है तो वो कोशिश करेगी, प्रोप्राइटर है तो वो खुद ही हैरान है तो उसको हमको बाद में लेना पड़ेगा। तो ऐसा करके एबीसी एनालिसिस करके Client management करे।
सबसे मेन अब revenue management, क्योंकि वर्क फ्रॉम होम अगर करना है तो रेवेन्यू कैसा रहेगा, Lockdown का मेरे ऊपर क्या इम्पैक्ट हो रहा है, कितनी फीस मिलेगी, क्या होगा, पुराने फीस का क्या, ये सारे प्रश्न दिमाग में चलते हैं। तो कई लोगों ने तो पुराने अपने पेंडिंग बिल्स इशू किए हैं मार्च के अंदर, अप्रैल के शुरुआत में, एक एक महीना, छः छः महीना, साल साल पुराने बिल्स बनाने रह गए थे, वो कई सी एज ने कंप्लीट किए हैं। तो कम से कम हमारा ये काम तो पूरा फिनिश हो जाना चाहिए कि हमने हमारे बिलिंग तो भी कर देना चाहिए। ये और इशू है कि अब बिलिंग जाएगी, वो बोलेगा Lockdown है, तुमने अभी मुझे पुराने बिल दिए, उसके पेमेंट्स के लिए इशू आएँगे, पर एटलीस्ट बिल तो क्लोज करे। अप्रैल महीना सबसे वर्स्ट जाने वाला है क्योंकि बिलिंग इसके अंदर बहुत कम हुई होगी, किसी की तो बिलिंग नहीं भी हुई होगी, कोई फाइव परसेंट टेन परसेंट तक भी एवरेज बिलिंग तक गया होगा तो उसके नसीब है। तो फिर क्या अब आउटस्टैंडिंग फीस, ये पुरानी फीस वसूल करना है तो ये Lockdown का इसके ऊपर क्या असर होगा, क्योंकि पिछले साल साल भर से छः छः महीने से बिल नहीं आए तो आगे कैसा आएगा। तो ये रिकवरी करने का भी हमारे सबके सामने चैलेंज है। तो ये रिकवरी के लिए भी क्लाइंट का हमको ग्रेडिंग करना चाहिए। ए ग्रेड के क्लाइंट्स या कैटेगरी के क्लाइंट जिनका बिजनेस रन हो रहा है, Lockdown में भी चल रहा है, उनसे कांटेक्ट करो, उनसे फीस का रिकवरी करे। फिर बाद में बी जिनकी कैपेसिटी है, जो दे सकते हैं, उनसे ट्रस्ट बिल्डिंग करे और उनके साथ बातचीत करके करे। और सी नाम के क्लाइंट तो हर एक के पास मिलेंगे जो हरदम ही रोते रहते हैं, अब तो Lockdown के वजह से दिवाला निकल गया ऐसा बोलेंगे। तो ये लोगों के ऊपर एनर्जी अभी कम करे, पर बाद में इनके ऊपर फोकस करके वसूली करे। और सबसे main, who will bail the cat, अब ये वसूली की जिम्मेदारी कौन लेगा, क्योंकि सबसे कठिन काम हो जाता है कि फीस की वसूल करना। तो कई पार्टनर्स को अपना ईगो साइड में रखकर अब खुद को उतरना पड़ेगा मैदान में और वसूली के लिए मेहनत लेनी पड़ेगी। फिर न्यू बिलिंग, न्यू बिलिंग तो अभी अप्रैल का तो कईयों के पास हुई भी नहीं होगी। तो वर्क फ्रॉम होम जिनके यहाँ सक्सेस हो गया है वो बिलिंग स्टार्ट करके अपने क्लाइंट्स को केयर लिया है तो उनका चार्ज भी वो कर सकते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि जिनका वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, they can start their billing also. फिर कैश फ्लो मैनेजमेंट, ये बहुत बड़ा रिस्क होने वाला है कि इसको कैसे हम आगे मेंटेन करें। तो क्लाइंट के साथ चर्चा करते रहे, दस बार उनसे बात करेंगे तो ग्यारहवीं बार कुछ ना कुछ रिकवर होगा। इंस्टॉलमेंट में क्यों ना हो पर फीस की रिकवरी करे, पूरी फीस नहीं मिल रही हो तो पार्ट पार्टली करे, तो इससे अपना कैश फ्लो मैनेजमेंट भी बरकरार रहेगा। और सबसे मेन बात, मेरे एम्प्लॉयज़ का मैं सैलरी दूँ या ना दूँ, तो ये केस टू केस डिफरेंट रह सकता है। कोई फुल्ली देगा, कोई पार्टली देगा, कोई स्टैगर्ड मैनर में देगा, पर no pay is a risk.
सैलरी तो देना चाहिए, उनको मदद करना चाहिए, क्योंकि वही हमारे रियल असेट्स है और आगे ह्यूमैनिटी ग्राउंड के ऊपर भी और आगे फ्यूचर में यही लोग काम करने वाले हैं। जब Lockdown खुल जाएगा ज़ोरों शोरों से दिन रात, पहले भी उन्होंने काम किया होगा, आगे भी किया होगा, तो उनको सैलरी ज़रूर देना चाहिए, भले ही आप आपके हिसाब से पार्टली क्यों ना हो वो करे। फिर इंक्रीमेंट, हाइक, ये सारी चीज़ें भविष्य के अंदर आगे आएगी। फ़िलहाल तो इसकी कोई चर्चा नहीं होगी, पर जैसे जैसे सिचुएशन सुधरेगी वैसा वैसा इसके ऊपर भी डिस्कशन होगा। ये क्लाइंट एम्प्लॉयज़ के साथ डिस्कस कर ले और उस हिसाब से एक कमिटमेंट लेकर आगे काम बढ़ाए। और सबसे मेन, हमारी CA की फ़ीस कहीं पे भी जाने वाली नहीं है। आज नहीं मिलेगी कल मिलेगी, कल नहीं मिलेगी परसों मिलेगी, पर ये रिटर्न ऑफ तो कुछ होने वाली नहीं। ये हमारा पुराना अनुभव बताता है। तो थोड़ा पेशेंस रखे और थोड़ा सा प्लानिंग करें। अगर कहीं पे थोड़ा शॉर्टफॉल भी है तो कहीं पे हमको छोटा सा सीसी भी लेना पड़े तो लेवे, पर आगे बढ़े, पीछे ना हटे। ये मेरा एक रिक्वेस्ट है revenue management के तौर पर। और अब हम चलते हैं कि ये Lockdown के अंदर से हमने देखा कि हर चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़, कॉम्प्रोमाइज़, कॉम्प्रोमाइज़ ही करना पड़ रहा है। तो what is the way to come out of this? तो ये एक थ्योरी मैंने डेवलप करी है यहाँ पर, जो मुझे लगती है कि बहुत यूज़ होने वाली है। ये स्लाइड में आप देख रहे हो, there is a light even in the darkest places. मतलब जितना भी अंधेरा हो तो कहीं ना कहीं तो भी हमको आगे ज़िंदगी में सवेरा मिलने वाला है। अगर ज़िंदगी में कुछ पाना हो तो तरीके बदलो, अपने इरादे नहीं। तो इरादे तो नेक ही रखने हैं, सबको आगे बढ़ने का इरादा रखना है। तो हमको क्या तरीके से चलना चाहिए, क्या हमारा अप्रोच होना चाहिए Lockdown के अंदर, ये एक पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ और एक थ्योरी रिप्रेजेंट कर रहा हूँ आपके सामने। तो ये थ्योरी है थ्री अप्रोच, हमारा तरीका। एक ऐसे व्यक्ति हमारे इर्द गिर्द आज मिल रहे हैं जो डरे हुए हैं, जो फियरिंग है। फिर कुछ व्यक्ति सीख रहे हैं, लर्निंग फेज के अंदर वाले, लर्निंग अप्रोच वाले लोग मिल रहे हैं। और कुछ है ग्रोइंग फेज के अंदर जो ग्रोइंग अप्रोच के साथ में हमको मिल रहे हैं। तो एक सिग्नल के अंदर जैसा ग्रीन, येलो और रेड लाइट रहता है, वैसे लोग मिल रहे हैं। कुछ लोग हमारे दोस्त है, रिलेटिव्स है, एम्प्लॉयज़ है, आर्टिकल्स है, हमारे परिवारजन है कि जो हरदम निगेटिव ही बात कर रहे हैं। कुछ लोग सीख रहे हैं, कुछ लोग उसके भी आगे जा रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं सबको। तो ऐसे अलग-अलग पर्सनैलिटीज़ आपको मिलेंगी। तो ये पर्सनैलिटीज़ कैसे है उनका हम एनालिसिस करते हैं। ये फियरिंग वाले जो लोग हैं इनको हेल्प चाहिए, इनको हरदम लगता है कि हमें कोई ना कोई मदद करे। तो इनकी पर्सनल लाइफ कैसे रहती है, वो क्या सोचते हैं, वो हरदम अपने हेल्थ, फिजिकल और मेंटल हेल्थ के बारे में वरीड रहते हैं, निगेटिव थॉट्स में रहते हैं, टेंशन में रहते हैं, आइसोलेशन में रहते हैं, ज़्यादा बातचीत नहीं करते, हर बार कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ही डिस्कस करते हैं और ये टेक्नोलॉजी को भी यूज़ नहीं कर रहे अपने खुद के वेल बीइंग के लिए। इनका वेट मैनेजमेंट, तबीयत के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं रहता है, नो एक्सरसाइज, नो योगा, ऐसे उनकी रूटीन रहती है। फिर सोशल लाइफ के अंदर वो वरीड रहते हैं अपने फैमिली के बारे में, रिलेटिव्स के बारे में, सीए पार्टनर्स है, अपने फ्रेंड्स है, सोसाइटी के बारे में, सोशल प्लेटफॉर्म जो व्हाट्सएप है, फेसबुक है, मीडिया है, इधर वो निगेटिव चीज़ें ही फॉरवर्ड करते हैं, निगेटिव चीज़ें ही डिस्कस करते हैं कि आज कोरोना में इतने मर गए, इतने ऐसा हो गया, अरे कैसा होगा, क्या होगा। फिर वेल्थ के बारे में भी उनकी सोच एक वरीड सम रहती है कि पर्सनल वेल्थ का क्या होगा, बिजनेस वेल्थ का क्या होगा, भविष्य में इनकम रहेगा कि नहीं रहेगा, रिसेशन बहुत बढ़ रहा है, इंटरेस्ट और लोन कैसे रिपेमेंट होंगे, एक्सपेंसेस कैसे कम करे, एम्प्लॉयज़ को सैलरी ना दे, शेयर मार्केट के अंदर भी डाउनफॉल है, आगे मंदी आ गई तो क्या होगा, कौन मुझे मदद करेगा, बैंक्स के अंदर कैसा होगा। उनके पास कोई शॉर्ट टर्म प्लान ही नहीं है overcome करने का इकोनॉमिकल क्राइसिस का, ऐसे भी लोग मिलते हैं। फिर करियर के अंदर वो अपने प्रोफेशन के प्रति, क्लाइंट्स के प्रति, अपने ऑफिस के अंदर, वर्क फ्रॉम होम के अंदर प्रॉब्लम ही ढूंढ रहे हैं कि जॉब में भी होंगे तो प्रॉब्लम, शटडाउन के उनके वरीज है, उनके पास कोई अल्टरनेट प्लान नहीं है स्किल एनहांस करने का। आईसीएआई के वेबसाइट के ऊपर जाके वेबिनार्स को ज्वाइन करना है, ब्रांचेज में, एसोसिएशंस में, उनके गाइडलाइंस के ऊपर वो नज़रअंदाज करके अपना एक निगेटिव माइंडसेट से ही आगे बढ़ने की कोशिश वो करते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट, वो है लर्निंग और सेल्फ सफिशिएंट बैलेंस वाला पर्सन। ये जो पर्सन रहता है, ये जो अप्रोच है, ये अपने पर्सनल लाइफ के अंदर मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है, वो अपना अपना हेल्थ मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है, वो बैलेंस थॉट में रह रहा है, वो कुछ ना कुछ सीख रहा है कि कैसे रिलैक्स रहा जाए, साइलेंटली वो कुछ ना कुछ अपने काम में लगा है, हेल्थ के ऊपर ध्यान दे रहा है कि कोरोना मुझे ना हो तो क्या मैं चेक करूँ। फिर वेट मैनेजमेंट्स के लिए है, फिर वो कभी-कभी एक्सरसाइज भी कर लेता है। तो ये बंदा ऐसा है कि वो खुद के ऊपर ध्यान दे रहा है कि मेरी तबीयत अच्छी रहे और मैं सुकून से रहूँ। फिर सोशल लाइफ के अंदर वो ये भी देख रहा है कि मैं सोशल डिस्टेंसिंग रखूँ, फैमिली मेम्बर्स को सपोर्ट करूँ, रिलेटिव्स को, सीए पार्टनर्स है या एम्प्लॉयज़ है, सोसाइटी के साथ में मैं कैसा रहूँ, वो हरदम डिस्कस करता है। तो कुछ ना कुछ सीखने की ही कोशिश करता है, कुछ सोल्यूशन एडॉप्ट करने की कोशिश करता है कि व्हाट्सएप से मुझे कुछ मोटिवेशन मिल रहा है क्या, कोई न्यूज़ के अंदर भी वो यही देखता है कि कोरोना का जो इफ़ेक्ट हो रहा है इसको कैसे बैलेंस किया जाए। वेल्थ फ्रंट के ऊपर वो ये सोचता है कि भाई कैसे मेंटेन करूँ, जितनी सैलरी चल रही है, जितना मेरा रिसिप्ट आ रहा है, जितना मेरा रेवेन्यू आ रहा है, कम से कम उसे मेंटेन करूँ। फ्यूचर के अंदर मैं रिसेशन को कैसे अवॉइड कर सकता हूँ, लोन मेरे पास में ज़्यादा ना हो, इंटरेस्ट का रिपेमेंट ना हो, मेंटेन करूँ मैं मेरा खर्चा, ज़्यादा मैं लग्जरी आइटम्स की तरफ ना जाऊँ, मेरा मार्केट में एक्सपोजर ना बनाऊँ, और नीडी पर्सन्स को वो छोटा-छोटा डोनेशन भी अपने अपने हिसाब से दे रहा है। कोशिश कर रहा है ये बंदा थोड़ा शॉर्ट टर्म प्लान बनाए कि अगर 30 जून तक चला, सितंबर तक चला, दिसंबर तक चला, उसको कोई पता नहीं है कि क्या होगा, फिर भी वो कोशिश कर रहा है, सीख रहा है। करियर के बारे के अंदर भी वो अपने प्रोफेशन के प्रति, अपने बिजनेस के प्रति लर्निंग फेज के अंदर है। वर्क फ्रॉम होम का वो थोड़ा-थोड़ा सीख रहा है, कुछ कोशिश भी कर रहा है, एनालाइज कर रहा है और अडॉप्ट कर रहा है चेंजेस को। वो मेंटेन कर रहा है अपनी लर्निंग, कुछ कुछ किताबें पढ़ रहा है, अपने वेबिनार ज्वाइन कर रहा है, सीख रहा है, नोटिंग कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि मैं इसमें से कैसे बाहर निकल सकता हूँ। तो ऐसे भी लोग आपके इर्द गिर्द आपको मिलेंगे। फिर ग्रोइंग और हेल्पिंग अदर्स, ये एक थर्ड कैटेगरी है, जो ऐसी कैटेगरी है जो अपने पर्सनल लाइफ के बारे में हरदम सोचती है कि चलो मुझे Lockdown का फ़ायदा लेना है, अच्छे से अच्छी एक्सरसाइज करूँ, मेंटल और फिजिकल हेल्थ को मैं आगे बढ़ाऊँ, नए नए टेक्निक सीखूँ, नई नए टेक्नोलॉजी का हेल्प लूँ, वेट रिडक्शन करूँ, डिसिप्लिन में रखूँ, रोज़ सवेरे शाम जैसे समय मिलेगा वैसा मैं डेली एक्सरसाइज करूँ, योगा करूँ, नए नए चीज़ें सीखूँ और कोरोना से बचने के लिए इम्यूनिटी पावर कैसे बढ़ाऊँ, ये ऐसा कर रहा है, दूसरों को भी बोल रहा है, सबको सपोर्ट कर रहा है, मोटिवेट कर रहा है। सोशल लाइफ के अंदर भी वो गाइड कर रहा है, फैमिली के अंदर, रिलेटिव्स के अंदर, फ्रेंड्स के अंदर, अपने CA प्रोफेशन में अपने एम्प्लॉयज़ को, आर्टिकल्स को वो सोल्यूशन दे रहा है कि कैसे इसमें से बाहर निकले, कैसे रिजॉल्व करे। वो व्हाट्सएप के ऊपर, फेसबुक के ऊपर पॉजिटिव इंटरेक्शन कर रहा है, कोरोना की इफेक्ट कैसे रिड्यूस हो सकते हैं उसमें हेल्प कर रहा है, Lockdown के अंदर से कैसे बाहर निकले, ये वो सोल्यूशन ढूंढ दे रहा है लोगों को। फिर वेल्थ के अंदर उसको बहुत कम वरी है, वो अपने पर्सनल ग्रो कैसे हो सकती है, बिजनेस में कैसे ग्रो हो सकते हैं, क्या नया फ्यूचर में आगे आएगा, रिसेशन को मैं कैसे ओवरटेक करूँ, शेयर मार्केट अगर नीचे गिरा भी है तो ये अपॉर्चुनिटी है, इसमें कैसे इन्वेस्ट करूँ, थोड़ा रिस्क लेके कैसे ग्रो हूँ। वो डोनेट भी कर रहा है, सबको हेल्प कर रहा है। उसके पास एक शॉर्ट टर्म प्लान भी है इकोनॉमिकल क्राइसिस से बाहर निकलने का, उसको पता है भले फ्यूचर अनसर्टन है पर वो पॉजिटिव नोट के ऊपर अपना प्रोफेशन को आगे चला रहा है, अपने वेल्थ को मैनेज कर रहा है। करियर फ्रंट के अंदर उसको पता है कि फ्यूचर में क्या आने वाला है, उसकी तैयारी वो अभी से लगा हुआ है। शटडाउन होने वाला था, Lockdown होने वाला था, ये उसको पता था, तो पहले से ही उसने वर्क फ्रॉम होम की तैयारी कर ली थी। अपने स्टाफ को उसने ट्रेनिंग दे दी थी, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर पहले ही ले चुके थे वो सब, ये शुरू से ही उनके ऑफिस में ये सब चल रहा था, तो उनको ये चीज़ों का ज़्यादा रिस्क नहीं लगी। फिर वो एनहांस कर रहे हैं अपना नॉलेज, अपनी स्किल, वो नए नए चीज़ें राइटिंग कर रहे हैं, ट्रेनिंग में भाग ले रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं अपने प्रोफेशनल कलीग्स को, एम्प्लॉयज़ को, अपने सीए कलीग्स को, आर्टिकल्स को कि इसमें से हम कैसे और आगे नया कर सकते हैं, जैसे फाइनेंस के सेक्टर में हम कैसे जा सकते हैं और क्या नया आगे काम होगा, ऑनलाइन टेक्निक कैसे बढ़ेगी, वर्क फ्रॉम होम में अगर हम आगे चल गए तो हम ऑफिसेस को भी अलग-अलग लोकेशन पे कैसे एक्सपांड कर सकते हैं। तो इस पॉजिटिव नोट के साथ में वो काम कर रहा है। तो आखिर में एक मुझे आपको सबको बताना है कि हम रोज़ हमारा समय कैसे गुजार रहे हैं, किस अप्रोच में हम कितना टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ये सबको देखना ज़रूरी है। एक सीए होने के नाते ज़रूरी नहीं है कि वो डरा हुआ हो, ज़रूरी नहीं कि वो हरदम ही सीख रहा हो, ज़रूरी नहीं कि वो हरदम ग्रोइंग फेज़ में हो। तो आ, अपने दिनचर्या के अंदर जितने ज़्यादा हम थॉट्स पॉजिटिव रखेंगे, फियरिंग कभी-कभी हमको भी डर लग रहा होगा, पर हम चलो उसमें से बाहर निकले, चलो आज हम क्या सीखे, चलो आज हम क्या नया सपोर्ट कर सकते, ये सोचेगा, वही इंसान आगे बढ़ेगा जो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोइंग थॉट्स में आगे रहेगा। क्यों डरे कि ज़िंदगी में क्या होगा, हर वक्त क्यों सोचे कि बुरा होगा, बढ़ते रहे मंजिलों की ओर, हमें कुछ मिले या ना मिले तजुर्बा तो नया होगा मेरे दोस्तों। तो ये ऐसी सोच रख के जो आगे बढ़ेगा, ये तीनों अप्रोच आपके सामने मैंने रखे हैं। तो ऐसे अप्रोच के अपने एम्प्लॉयज़ है, ऐसे अप्रोच के अपने पार्टनर्स है, ऐसे अप्रोच के अपने कलीग्स है, ये पहचानो और उनको हेल्प करो और उनको भी कन्विंस करो कि भाई ये ऐसे नहीं, ऐसे अप्रोच से अपने को आगे बढ़ना है। तो लास्ट में अब कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन यही है कि CA is not a tough course, it is a course for tough people. तो सीए में आए हैं तो सबने लड़ाई करके आए हैं, तो ये Lockdown एक छोटी सी लड़ाई है, हम सब मिलके इसको आगे लेके जा सकते हैं। तो हमारे पुराने दिन याद करें पढ़ाई के और इसको हम आगे लेके जाए, क्योंकि पहले हम पढ़ाई जो करते थे वो Lockdown जैसी ही थी, तभी जाके हम सीए बने हैं। तो हमें Lockdown का कोई नया अनुभव नहीं है, हम ये मान के चले कि हम तो इसी के हिसाब से आगे लड़ने के लिए बने हैं। तो लास्ट में अब हम कंक्लूजन के तरफ आ गए हैं। तो कंक्लूजन के अंदर हम ये देखेंगे कि हमको आगे बढ़ना है और ये जो कोर्स है ये टफ पीपल के लिए ज़रूर है और मुझे भी टफनेस आगे बताना है, आगे बढ़ना है। तो इसी के साथ मैं यहाँ पर अपना सेशन ख़त्म करता हूँ। Thank you for listening to my session. अगर आपके कुछ भी सुझाव हो तो ज़रूर मुझे व्हाट्सएप करें, फेसबुक के ऊपर शेयर करें मेरे साथ में। और मेरा यही मानना है कि एक पॉजिटिव नोट के साथ हम आगे बढ़े और एक पॉजिटिव नोट के साथ हम आगे ज़िंदगी जिए। With this words, all the best, let's grow together.